नमस्कार बच्चों, आज हम आपकी व्यवसाइक अध्यान पुस्तक का सात्वा अध्याय कंपनी निर्माण शुरू कर रहे हैं यह अध्याय हमें कंपनी के व्यवसाइक स्वरूप के निर्माण से जुड़ी हुई सभी बारीकियों को समझाता है यह एक महत्वपूर अध्याय है क्योंकि इस अध्याय के माध्यम से आप कंपनी जो की व्यवसाइका सबसे विस्तरित स्वरूप होता है उसके निर्माण के बारे में सीख पाएंगे जब हम कंपनी के निर्माण की बात करते हैं तो उसके ओपर एक अलग अध्याय बनाने की आवश्रक्ता इसलिए पड़ी क्योंकि कंपनी का निर्माण अपने आप में एक बहुत ही लंबी और विस्तरित प्रक्रिया है जो की अन्य व्यवसाइओं में नहीं पाये जाता कंपनी के व्यवसाए के विचार के जनम होने से लेकर उस कंपनी का वैद्यानिक रूप में प्रारंब होना इस बीच जो भी चरण आते हैं यह सभी उसके निर्माण की प्रक्रिया का हिस्सा कहलाते हैं अर्थात जब कोई कंपनी को शुरू करने वाले व्यक्ति मन में यह वस्तु या सेवा का वैवसाए करना है और उन्हें यह वैवसाए कंपनी के स्वरूप में करना है तो उस वैवसाए के विचार के जनम लेने से लेकर कंपनी के आरंब होने तक कि सभी चरण सभी प्रक्रियाएं कंपनी के निर्माण के अंदर आती हैं जो लोग यह कदम तो आईए एक-एक करके इन तीन ओ चर्णों के बारे में विस्तार में चरचा करें पहला चर्ण है प्रवर्तन प्रवर्तन कम्पनी के निर्मान की प्रक्रिया का पहला चर्ण है इसमें व्यवसाई के अवसरों के खोज वो कम्पनी की स्थापना के बीच के सभी कदम आते हैं यदि कोई भी व्यक्ति या व्यक्तियों का समूह या एक कम्पनी इस दिशा में कदम बढ़ाती है कि उन्हें एक नई कम्पनी शुरू करनी है तो ऐसे व्यक्तियों को कम्पनी का प्रवर्तक कहा जाता है कम्पनी शुरू करने से पहले के सभी कदम इस पहले चरण में आते हैं जिसे हम कम्पनी प्रवर्तन के नाम से जानते हैं अंग्रेजी में से हम प्रमोशन कहते हैं कम्पनी को शुरू करने से पहले के सभी कदम इसके अंदर आ जाएंगे तो आएए इसके अंदर के इन मुख्य कदमों या कारियों को एक-एक करके देखते हैं सबसे पहला कदम होगा व्यवसाय के अवसर के पहचान करना जो कि बहुत सवभाविक है सबसे पहले उस व्यक्ति या उन व्यक्तियों के समूह आदी के मन में या विचार आना चाहिए कि उन्हें कौन सा व्यवसाय करना है किस छेतर में उन्हें एक अवसर दिख रहा है यदि उन्हें लगता है कि इस छेत्र में एक अवसर है, एक मौका है काम करने का, कंपनी शुरू करने का, लाब कमाने का तो वो उससे जुड़ा विचार अपने मन में लाते हैं या आइडिया अपने मन में लाते हैं एक बार वो अपने इस आइडिया या विचार को मन में ले आए तो समझदार प्रवर्थ तक उस विचार या अवसर को क्रियानवित करने से पहले उसका अध्यान करते हैं वो उसके संभावेता की अध्यान करते हैं जो की दूसरा कदम है दूसरे कदम में उस प्राप्त विचार या अवसर की संभाविता चेक करनी है या जाचनी है कि यह विचार या जिस प्रकार का विवसाय हमने करना सोचा है क्या यह आर्थिक रूप से या वेवहारिक रूप से करने योग है यदि हाँ तो फिर वो इसको लेकर आगे बढ़ सकते हैं और अगले कदम पर चलते हैं अगला कदम आता है विवसाय के नाम का अनुमोधन यानि पहले तो प्रवर्तकों को अपने विवसाय का एक नाम सोचना है फिर उन्हें उस नाम का अनुमोधन या अप्रूवल लेना है जो की कमपनी मामलों के अधिकारी के पास मिलता है नाम की अच्छे से जाच की जाती है कि कहीं ये नाम किसी प्रकार से गैर कानूनी तो नहीं कहीं या नाम पहले से किसी कंपणी द्वारतों नहीं लिया जा चुका ऐसे सभी पहलों की जाच करके यदि सब कुछ ठीक लगता है तो नाम को अनुमती दी जाती है नाम प्राप्थ हो जाने के बाद अब कंपनी अपने अंदर अपने व्यवसाई में मुख्य व्यक्तियों की पहचान करती है जिनें निदेशक भी कहा जाता है ये निदेशक कंपनी के पहले मुख्य दस्तावेजों के हस्ताक्षर करता बनते हैं पहले ऐसे सभी हस्ताक्षर करताओं की पहचान करनी होती है जो कमपनी के पंजी करन के वक्त उसके सभी मुख्य दस्तावेजों पर हस्ताक्षर करेंगे हस्ताक्षर करताओं की पहचान होने के बाद अब कमपनी कुछ पेशेवर लोगों के नियुक्तिय करती है ऐसे लोग जो कमपनी की कानूनी तौर पर सहयता करेंगे कमपनी के दस्तावेश तयार करने में उसके सहयता करेंगे और कमपनी के पंजीर करण से जुड़े सभी कामकाजवा कानूनी दावपेंचों को देखेंगे वह संभालेंगे ऐसे वकीलों या इससे जुड़े हुए बैंकरों आदी की नियुक्ती करना भी आनिवार्य है ताकि कमपनी के सभी मामले पूरी तरह से पुकता रहें इसके पश्चात अब आवश्यक प्रलेखों या डॉक्युमेंट्स की या दस्तावेजों को तयार करना है अभी तक प्रवर्तन में कमपनी ने क्या क्या किया या उसके प्रवर्तकों ने क्या क्या किया पहले तो व्यवसाय के अफसर को पैचाना फिर देखा कि वो कितना संभव है क्या वो करने योग्य है क्या उस अफसर या विचार को वाकई में हम क्रियानवित कर सकते हैं फिर उसके नाम को अनुमोदित किया, फिर मुख्य हस्ताक्षर करताओं को सुनिशित किया, पेश्यवर लोगों या सस्थाओं की नियुक्ति की, वो अंत में अब सभी आवश्यक प्रलेख या दस्तावेज तयार करने हैं अब यह एक महत्वपूर बिंदू है, आपको परिक्षा के दृष्टी से भी इस बिंदू पर ध्यान देना है कि कंपनी के पंजीकरण के वक्त कौन-कौन से मुख्य दस्तावेज या प्रलेख होते हैं सबसे पहला वह सबसे प्रमुख प्रलेख है संस्थापन प्रलेख जिसे अंग्रेजी में हम Memorandum of Association MOA के नाम से जानते हैं MOA या संस्थापन प्रलेख या कंपनी का सबसे जरूरी वह प्रमुख दस्तावेज होता है इसमें कंपनी के अस्तित्व से जुड़ी सभी महत्वपूर्ण जानकारिया होती हैं जो पंजी करन के वक्त और सभी कंपनी से जुड़े लोगों को जरूरत पढ़ने पर जानकारी दे सकता है ऐसे सभी जानकारिया जो किसी के लिए भी जरूरी हो कंपनी के बारे में जानने के लिए वो संस्थापन प्रलेक में होती है जैसे की कंपनी का नाम क्या है उसका व्यवसाई किस प्रकार का है कंपनी का मुख्याले कहां पर है कंपनी में किन लोगों ने कितनी पूंजी लगाई है किन की क्या जिम्मेदारिया है इस तरह कि सभी महत्वपूर जानकारिया संस्थापन प्रलेख में डे जाती है संस्थापन प्रलेख को कंपनी के अस्तित्व में आने के लिए सबसे जरूरी दस्तावेज माना जाता है संस्थापन प्रलेख तयार करने के बाद कम्पनी के अंतर नियम नाम का एक दस्तावेज भी जरूरी है हाला कि है संस्थापन प्रलेख जितना जरूरी नहीं है लेकिन फिर भी इसे एक जरूरी दस्तावेज माना जाता है प्रक्रियाओं के जुड़े हुए नियम काईदे के बारे में होता है कंपनी अपने सभी अंदरोनी कामकाज कैसे करेगी लोगों की भरती से लेके कच्चे माल की प्राप्ति वह ऐसे सभी अंदरोनी कामकाज वह उनसे जुड़े नियम काईदे कंपनी के अंतर नियम में होते तो यदि हम इन दो मुख्य दस्तावीजों के बीच अंदर को भी देखें तो सबसे पहली चीज यह है कि संस्थापन प्रलेख ऐसी जानकारियों को लेकर आती है जो कंपनी के बाहर के व्यक्तियों के लिए ज़रूरी होती है जबकि कंपनी के अंतर नियम में कंपनी के खुद के अंदरोनी कामकाच से जुड़ी हुई जानकारिया होती है इन दो दस्तावीजों के बाद अगली चीज है प्रस्तावित निर्देशकों की सहमती जिन भी लोगों को कम्पनी अपने अंदर निर्देशक बनाना चाहती है उनकी द्वारा एक लिखित सहमती भी प्राप्त करनी होती है कि वो अपनी सहमती से कम्पनी के निर्देशक बनना चाहते हैं इसके पश्चात यदि कम्पनी कुछ बाहर के लोगों से जैसे कच्चे माल के पूर्ती करता हो या आन्य बाहरी लोग हो यदि उन में से किसी से किसी प्रकार का समझोता कम्पनी ने किया है तो वो समझोते भी कम्पनी को बताने और दिखाने होते है इसके पश्चात कम्पनी को एक वैधानिक घोशना पत्र जारी करना होता है इस घोशना पत्र में कम्पनिय बताती है कि उसने अभी तक के लिए सभी जरूरी दस्तावेज तयार कर लिए है वो सभी महत्वपूर्ण हस्ताक्षर भी उसके पास उपलब्द है ये सभी दस्तावेज तयार करने के बाद कम्पनी को पंजी करन की फीस भुकतान करनी होती है वो फीस भुकतान की एक रसीद भी इन दस्तावेजों के साथ लगानी होती है एक बार ये सभी दस्तावेज तयार हो जाएं तो इसके बाद कम्पनी समा मेलन के लिए जाती है या पंजी करण के लिए जाती है इन सभी उप्युक्त आपचारिक्ताओं को पूरा करने के बार प्रवर्तक दस्तावेजों आधी को लेकर एक आवेदन पत्र तयार करते हैं वो उसे कम्पनी के रजिस्ट्रार के पास जमा कराते हैं जब कंपनी का रजिस्ट्रार पंजी करन की इन सभी अपचारिकताओं की जाच कर लेते हैं वो इसके बारे में संतुष्ट हो जाते हैं तो वो कंपनी को इसका समा मेलन प्रमाण पत्र यानि की पंजी करन प्रमाण पत्र जारी कर देते हैं इसका अर्थिया होता है कि कम्पनी अस्तित्व में आ चुकी है पंजीकरन पत्र एक प्रकार से कम्पनी के जन्म प्रमाण पत्र की तरह भी होता है या इस बात का प्रमाण होता है कि कम्पनी कानूनी रूप से जन्म ले चुकी है जिस प्रकार किसी व्यक्ति या मानव का जन प्रमाणपत्र बनता है उसी प्रकार इसे कम्पनी का प्रमाणपत्र कहा जाता है शुरू नहीं हो जाती है कम्पनी को इसके बाद एक महत्व पूर प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है जो कि है पूर्जी अभिदान की प्रक्रिया हाला कि इस बीच 1 नवंबर 2000 से कम्पनी रजिस्ट्रार को सभी कम्पनियों को एक CIN नंबर या निगम पहचान नंबर का आबंटन करना भी अनिवारी कर दिया गया है इसके पश्चात कम्पनी पूर्जी अभिदान के लिए जाती है आईए अब पूर्जी अभिदान की प्रक्रिया की बात करते हैं सबसे पहले तो यह ध्यान में रखना जरूरी है कि पूर्जी अभिदान की लंबी प्रक्रिया सार्वजनिक कम्पनियों के लिए होती है निजी कम्पनियों में तो जो प्रवर्तक है या जो कम्पनी के स्वामी है वो अपने निजी पूर्जी का प्रयोग करते हैं उन्हें जनता से पैसे नहीं लेने पड़ते इसलिए उन्हें एक लंबी प्रक्रिया से नहीं गुजरना पड़ता लेकिन जब एक कम्पनी जनता से प्रतिभूतियों आधी को जारी करके पूंजी प्राप्त करना चाहती है तो उसे एक लंबी प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है इस प्र आरतिय प्रतिभूती वह विनिमय बोर्ड यानि की सेबी अर्थात Securities Exchange Board of India का अनुमोधन प्राप्त करना होता है। जनता को किसी भी प्रकार की गलत जानकारी ना दे वह जनता के पैसे को गलत तरीके से प्राप्त ना करे उसका गलत उप्योग ना करे। कंपनी को पहले अपना प्रस्ताव सेबी के पास ले जाना होता है। उसे सेबी को इस बात से आश्वस्त करना होता है कि वह जनता के पैसे को वाकई में कंपनी के लिए उप्योग करना चाहते हैं। सेबी का अनुमोदन मिल जाने के बाद कंपनिया विवरन पत्र जमा करती है। बिवरन पत्र को हम company का prospectus भी कहते हैं विवरन पत्र दरसल एक सूचना पत्र भी है और एक निवन्तर पत्र भी है । है सूचना पत्र इसलिए है क्योंकि विवरмат पत्र में company अपने भूत वर्तमान वा भ्हविष्य से जुडências सभी महत्वपूर्ण जानकारियां देती है वो कंपनी के मुख्य हस्ताक्षर करताओं उसके निदेशकों प्रबंदकों इनसे जुड़ीवे जानकारियां कंपनी के सभी प्रोजेक्ट से जुड़ीवे जानकारियां कंपनी के भविश्य के बारे में यह जुड़ीवे जानकारिय जिस प्रकार की प्रतिभूतियां वो जारी कर रहे हैं उसकी जानकारिया ऐसी सभी महत्वपूर्ण जानकारिया विवरण पत्र में कम्पनी लोगों को देती है ताकि जो लोग कंपनी में पैसा लगाना चाहते हैं वो पहले कंपनी के बारे में अच्छे से जान ले और जाच ले इसे हम निमंतरण पत्र इसलिए कहते हैं क्योंकि विपरण पत्र के माध्यम से कमपनी एक प्रकार से लोगों को या जनता को अपने कमपनी में पैसा लगाने के लिए आकरशित या निमंतरद भी कर रही है कंपनिये दिखाना चाहती है कि हम कितने उप्यूक्त हैं और हमारे में पैसा लगाना कितना सही है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग कंपनी की तरफ आकरशित हूँ इसके बाद जो अगला कदम इसमें आता है वो है बैंकर ब्रोकर वा अभी गोपन करता हूँ आदिकी नियुक्ती शेयर यानि अंच पूंजी को जारी करने में इनकी भी बड़ी महतोपून भूमिका होती है अब जब कंपनी जनता से पैसे लेती है तो ऐसे में भारी मात्रा में राशी का लेंदेन होता है इस लेंदेन को संभालने के लिए कंपनिया कीक बैंकर नियुक्त करती है इसके अलावा सभी अंच पूंजिया या सभी शेयर जनता तक पहुँचे जनता को आकर्शित करें इसके लिए ब्रोकरों आधी की साहता ली जाती है वह अंत में कई बार कमपनिया अभी गोपन करताओं को भी नियुक्त करती हैं अभी गोपन करताओं वो एजेंसिया या वो एक्ति होते हैं जो कमपनी के तरफ से या कमपनी को एक प्रकार की गारंटी देते हैं कि कंपनी के सभी शेर लोगों द्वारा खरीद लिये जाएंगे यदि ऐसा नहीं होता तो इसका जोखिम अभी गोपन करताओं का होता है बदले में वो एक प्रकार का कमीशन लेते हैं इस प्रकार के सभी मुख्य एजंसियों या व्यक्तियों के नियुक्ति करने के बाद कमपनी लोगों से आवेदन प्राप्त करती है इसके पस्चात आवेदन की संख्या देखी जाती है कमपनी ने पहले से ही यह निर्धारित किया होता है कि उसे नियुन्तम कितना अभिदान चाहिए यदि उस नियुन्तम राशी से कम अभिदान मिलेगा तो कमपनी क्या करेगी यह भी पहले से सोचा जाता है इसके उपर सेबी ने भी एक नियम लागू किया हुआ है सेबी के नियम के अनुसार एक कमपनी ने जितने भी अंश जारी किये है उनमें से यदि नब्बे प्रतीशत से कम अंशों का आवेदन आता है तो कमपनी को पूरा का पूरा अपना ये चरन या पूरी प्रक्रिया रद करने पड़ेगी उसे सभी आवेदन वापस करने पड़ेंगे उनकी राशिया वापस करने पड़ेगी कमपनी किसी भी व्यक्ति को शेर यांश नहीं दे पाएगी तो नियुन्तम 90 प्रतिशत की एक शर्थ सेवी की तरफ से इसके उपर रखी गई है इस शर्थ को पूरा करने के बाद यदि कम्पनी को 90 प्रतिशत या उससे अधिक आविदन प्राप्त हो जाते हैं तो फिर कम्पनी अब इस प्रक्रिया में आगे बढ़ेगी और वह लोगों को अंश आबंटन करने का सोचेगी लोगों को अंश आबंटन करने से पहले एक कम्पनी को अपने शेरों को किसी शेर बाजार में भी पंजिगरित करवाने पड़ते हैं ऐसा इसलिए जरूरी हो गया है ताकि एक बार जब लोग आपकी कम्पनी के शेर या अंश खरीदें तो इसके बाद वो उन्हें लेके फस ना जाएं वो कभी भी चाहें तो उसे बेच सकें ऐसा उनके पास अवसर होना चाहिए लोग या शेर धारक बाद में शेर को यदि बेचना और खरीदना चाहते हैं तो ऐसा किसी शेर बाजार के माध्यम से ही हो सकता है इसलिए कम्पनी की ये जम्मदारी बनती है कि वो अपने शेर यान्शों को किसी शेर बाजार में पंजिकरित करवाए वहाँ जाकर आवेदन दे एक बाज शेर बाजार में पंजिकरन हो जाए इसके बाद फिर कम्पनी अपने अंशों का आबंटन करती है चुने गए लोगों को उनके अंश दिये जाते हैं और फिर उनसे बदले में बाकी की राशी मांगी जाती है इस प्रकार कम्पनी के पास जो नियत पूंजी थी जो पूंजी उसे चाहिए थी वह प्राप्त हो जाती है अब चाहे वो एक सार्वजनी कम्पनी हो जो इस प्रकार से पूंजी एकत्रित करे या वो एक निजी कमपनी हो जो अपने निजी शुरोतों से पूंजी एकत्रित करे एक बार जब पूंजी एकत्रित हो जाती है उसका प्रमान लेकर भी कमपनी के रजिस्टरार के पास जाना होता है और उन्हें दिखाना होता है कि हमने पूंजी भी प्राप्त कर ली है या जुटा ली है इससे संतुष्ठ होने के बाद रजिस्ट्रार कमपनी को कमपनी शुरू करने का प्रमान पत्र भी दे देते हैं और इसके बाद कमपनी अपने पैरों पर खड़ी होती है वो अपना कामकाज शुरू कर सकती है तो बच्चों हमने देखा कि एक कमपनी के निर्मान में ये मुख्यत तीन चरण आते हैं पहला चरण था कमपनी का प्रवर्तन जो की बहुत ही महतोपून चरण है इसमें व्यवसाए के अफसर को पहचानने से लेकर उससे जुड़िवे सारे कदम उठाना, सारे दस्तावे इसतियार करना, कानूनी कारेवाहिँ को पूरा करना वो सब इसके अंदर शामिल होता है लोगों को जुटाना निदेशकों को एकत्र करना भी इसके अंदर आता है प्रवर्तन का अर्थ यह हुआ कि कम्पनी पंजी करन से पहले कि जितने भी काम है, वो सब कंपनी के शुरुवाती मालिकों यानि प्रवर्तकों को करने होते हैं, इसलिए वो प्रवर्तन के चरण या कदम कहलाते हैं इसके बाद पंजी करण होता है पंजी करण की आपचारित्ता को पूरा करने के बाद कमपनी को पूंजी प्राप्त करनी होती है जो कि सारवजनी कमपनी के लिए थोड़ी सी लंबी प्रक्रिया बन जाती है हालकि इस प्रक्रिया के अंत में जब पून्जी प्राप्त हो जाती है तो फिर कम्पनी अपना व्यवसाय शुरू कर सकती है मैं आशा करता हूँ कि आपको कम्पनी निर्मान के सभी चरण समझ आये होंगे आज के इस भाग में इतना ही धन्यवाद आपको कम्पनी इस भाग में जुछ समझ करना वारा राम जाती है हो जाता ही निया भी इस भाग में लाग में आपको कि आपको कर सकती है जाता है झाल झाल